भारत में बढ़ सकता है उड़द का आयात। दरअसल पहले ही भारत में ब्राजील से 3000 टन उड़द का आयात हो चुका है, जबकि चालू वर्ष के दौरान 20,000 टन अतिरिक्त उड़द का आयात होने की संभावना है। भारत में परंपरागत रूप से मुख्यतः म्यांमार से उड़द का आयात होता रहा है, लेकिन अब सरकार इसके लिए किसी एक देश पर निर्भर नहीं रहना चाहती, इसीलिए इसके विभिन्न वैकल्पिक स्रोतों की तलाश कर रही है ताकि कोई देश भारत की विवशता का अनुचित फायदा ना उठा सके। आपको बता दें कि केंद्रीय उपभोक्ता मामले सचिव ने नवंबर 2023 में भारत के दौरे पर आए ब्राजील के अधिकारियों और बिजनेसमैन से अपने देश में दलहनों और खासकर अरहर तुअर का उत्पादन बढ़ाने पर विशेष रूप से ध्यान देने का आग्रह किया था, ताकि भारत में इसके अभाव को दूर करने में सहायता मिल सके। अरहर और उड़द का घरेलू उत्पादन मांग और ज़रूरत से काफ़ी कम होता है, इसीलिए विदेशों से इसके विशाल आयात की आवश्यकता पड़ती है। उपभोक्ता मामले सचिव के अनुसार देश में 140 करोड़ उपभोक्ताओं को उचित मूल्य पर खाद्य उत्पादों की पर्याप्त सप्लाई उपलब्ध उपलब्धता सुनिश्चित करवाने की आवश्यकता है और सरकार इसके लिए प्रतिबद्ध है। उनका कहना है कि इसमें दो मुद्दे हैं, उचित मूल्य और पर्याप्त चुनाव उपलब्धता, और ये दोनों आयात से जुड़े हुए हैं। भारत पूर्ण रूप से एक शाकाहारी देश है और चूँकि आमदनी का स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है, इसीलिए प्रोटीन से समृद्ध दाल दलहन की मांग और खपत भी तेजी से बढ़ रही है। इस बढ़ने वाली मांग को पूरा करने के लिए सिर्फ म्यांमार पर निर्भर रहना ठीक नहीं, दलहन आयात के नए नए स्रोतों को तलाशने की जरूरत है। इसी संदर्भ में ब्राजील तथा अर्जेंटीना में उत्पादित दलहनों का आयात बढ़ाने पर जोर दिया जा रहा है। ब्राजील से इस साल बीस हजार टन उड़द का आयात होने वाला है और वहां से तुअर के आयात तथा उत्पादन के मुद्दे पर भी बातचीत हो रही है। उल्लेखनीय है कि पिछले साल भारत में करीब 31 लाख टन दालों का आयात हुआ, जिसमें आधी से अधिक मात्रा मसूर की थी। इसका आयात मुख्यतः कनाडा और ऑस्ट्रेलिया से लिया गया था। इसके अलावा तुअर और उड़द का भी विशाल आयात हुआ, जबकि देसी चना, काबुली चना, राजमा तथा लोबिया जैसे दलहनों का भी सीमित मात्रा में आयात किया गया। सरकार ने दिसंबर 2023 के प्रथम सप्ताह में पीली मटर के आयात को भी खोल दिया, जिससे इसका आयात आरंभ हो चुका है। चालू वर्ष के दौरान मटर की बदौलत दलहनों का कुल आयात बढ़कर पिछले साल से ऊपर पहुँच जाने की फिलहाल संभावना बनी हुई है। Bureau report, market times TV.